नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Examo में। और आप सभी को आज के दिन की हार्दिक बधाई। आज क्या है? आज हमारा नव वर्ष है, साल का पहला दिन है और उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और ये जो साल आने वाला है आपके जीवन में नई उपलब्धियां लाएगा। परमेश्वर करे कि जो आप चाहते हैं, जो भी आप चाहते हैं, चाहे वो नौकरी हो चाहे वो जो भी हो, तो वो सारी चीज़ें वो इस साल आपको पूरी हो जाएं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर के चाहने से नहीं होगा, आपको भी चाहना होगा। डे वन या वन डे ये आपको डिसाइड करना होगा। ये छोटी सी बात बहुत अच्छी से तरीके से समझाती है कि कभी भी किसी दिन जब एक सुबह होती है और एक नया दिन हमारे सामने होता है, जैसे कि आज तो बहुत बड़ा दिन है कि हमारे पास एक पूरा पूरा नया साल हमारे पास है। अब ये आपको डिसाइड करना है कि इसको एक सामान्य वर्ष की तरीके जी जाना है या आज से एक नई शुरुआत करनी है। तो इसको वन डे की तरीके ट्रीट मत करिए, इसको डे वन की तरीके ट्रीट करिए। और ट्रीट करने का मतलब यह है कि आज एक नई शुरुआत करते हैं। आप में से कई सारे लोग ऐसे होंगे जिनकी पढ़ाई बहुत छूटी हुई चल रही होगी, कई सारे काम ऐसे होंगे जिन्होंने टाल रखे होंगे। तो आइए कमर कस लेते हैं और उन सभी रुके हुए कामों को, उन सभी रुकी हुई पढ़ाई को और उन सभी रुके हुए प्लान को आज से एग्जीक्यूट करना शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूं कि मेरी ये छोटी सी बात आपको समझ में आई होगी। इसी के बाद आज शुरू करते हैं आज के Current Affairs। लेकिन वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए। आजकल आप लोग शेयर करने में बहुत कंजूसी कर रहे हैं, Current Affairs लगातार गिरता चला जा रहा है, जो कि मेरे लिए एक बड़ी चिंता का सबब है। लेकिन उम्मीद करता हूं कि आप मेरे प्यार, मेरे विश्वास और मेरे इस मेहनत को समझेंगे और वीडियो को शेयर करेंगे। लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। कल मैंने 2000 लाइक किए थे, 1000 लाइक भी नहीं हुए। यार इतना भी बुरा नहीं पढ़ाता हूँ मैं, लिटरली इतना तो मुझे विश्वास है कि इतना बुरा भी मैं नहीं पढ़ाता हूँ। मैं अगर और लोगों के Current Affairs देखता हूँ तो मैं पाता हूँ कि नहीं, मैं ठीक ठाक पढ़ा रहा हूँ। मतलब कि वो जो न्यूज़ दे रहे हैं वो सारी न्यूज़ मैं भी दे रहा हूँ, वो सारी जानकारी मैं भी देने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों और उनसे ज़्यादा ही मेहनत कर रहा हूँ, क्योंकि मैं नॉन जीएस का टीचर हूँ, मुझे पढ़ना पड़ता है, सारी चीज़ें एक बार खोजनी पड़ती हैं। जो जीएस के टीचर होते हैं उनके लिए थोड़ी सी आसानी होती है ये सारी चीज़ें करने में। तो आप I think इस कंसर्न को समझेंगे। और काफ़ी ज़्यादा बीमार होने के बावजूद भी मैं इसके ऊपर 4 से 5 घंटे लगाता हूँ, और फिर भी आप लोग अगर इसको शेयर नहीं करेंगे तो भाई थोड़ा सा उम्मीद करता हूँ कि आप करेंगे। मेरी बात आपके दिल तक पहुँच रही होगी, आपको लग रहा होगा कि हाँ इसको शेयर करना चाहिए। ठीक है, चलिए तो आज के Current Affairs की ओर जाने से पहले सबसे पहले देख लेते हैं कि भाई कल हमने कल क्या पढ़ा था। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कौन सी कोविड नाइनटीन मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की है? वो है W H O COVID nineteen app. समुद्र विज्ञान और पूर्वानुमान सेवाओं के बारे में जानकारी साझा करने के लिए पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने अभी हाल ही में डिजिटल ओशियन एप्लीकेशन लॉन्च किया है। हाल ही में global alliance for vaccine immunisation यानी गावी के सदस्य के रूप में, इसका मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में, के सदस्य के रूप में नामित किए गए हैं हमारे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन।
भारतीय सिंधुवीर पनडुब्बी हाल ही में किस देश की नौसेना में शामिल की गई है? तो वह है म्यांमार। शिवाजी घोष परेशान ना हो, आपका कंसर्न देखेंगे, लेकिन अभी पढ़ा लेने दीजिए हमें, है ना। हाल ही में किस राज्य सरकार ने नई सौर ऊर्जा नीति 2021 की घोषणा की है? तो वह है गुजरात। 30 दिसंबर 2020 को डिजिटल इंडिया अवार्ड 2020 को वर्चुअली रूप से दिया गया है और इस बार डिजिटल इंडिया अवार्ड पाया है महामारी की श्रेणी में बिहार ने। ये अवार्ड घोषित किए थे रामनाथ कोविंद जी ने। हाल ही में जारी एक autobiography in pursuit of justice किसके द्वारा लिखी गई थी? ये जस्टिस राजेंद्र सच्चर द्वारा लिखी गई थी। अब ये दिवंगत हो चुके हैं। डीआरडीओ के साइंटिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? तो डीआरडीओ ने अभी हाल ही में साइंटिस्ट ऑफ द ईयर सम्मानित किया है हेमंत कुमार पांडे को, क्योंकि उन्होंने ल्यूकोडर्मा के लिए हर्बल दवाएं बनाई थी। असम में एक बहु मॉडल लॉजिस्टिक पार्क स्थापित करने की घोषणा की गई है। ये किसने की है? तो ये की है हमारे railway minister, road minister sorry, सड़क मंत्री नितिन गडकरी जी ने। हाल ही में भारत सरकार ने किस स्वदेशी मिसाइल प्रणाली के निर्यात को मंजूरी दी है? तो वो है आकाश। किस संस्थान ने पहली बार आंखों के कैंसर के लिए प्लैक चिकित्सा विकसित की है? तो वो है आपका D sorry BARC, Bhabha atomic research centre. हाल ही में किस देश ने ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के उपयोग को मंजूरी दी है? तो वो है यूनाइटेड किंगडम। तो चलते हैं आज के Current Affairs की ओर। जो लोग रेलवे की तैयारी कर रहे होंगे वो तो इस आदमी को जरूर जानते होंगे। अंततोगत्वा मतलब 2020 जाते जाते एक आखिरकार रेलवे का एग्जाम करा ही गया। मैंने काफ़ी गालियां खाई रेलवे के एग्जाम के चक्कर में, बहुत कस के। आपको याद होगा एक वीडियो मैंने बनाया था, बहुत ज़्यादा वो, उसके बाद तो बड़ा ही रोष प्रकट करने को मिला मुझे, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हुई इस साल। और अंततोगत्वा हम आपका एग्जाम कराने में किसी भी तरीके से हम सब मिलकर आपका एग्जाम कराने में सफल रहे। और एग्जाम बहुत सारे लोग कह रहे थे नहीं होगा, नहीं होगा, टेंडर कैसे फाइनल होगा, 15 दिन में ये नहीं हो सकता। अब तो दिमाग में बहुत सारी बातें चला रहे थे, लेकिन इस आदमी ने बड़ी तेजी से ये सारी चीजें करके दिखाई हैं और 1.5 करोड़ लोगों का एग्जाम कराना कोई आसान बात नहीं है। तो इनको इसका इनाम भी दिया गया और इसको इनका इनाम इस तरीके से मिला है कि IET, institute of engineering and technology, ये नई दिल्ली में स्थित है और देश के सबसे पुराने इंजीनियरिंग कॉलेजों में माना जाता है। इसका नाम आई ट्रिपल ई हुआ करता था पहले, आई ट्रिपल ई यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। और अगर आप बात करो तो ये भारत के सर्वश्रेष्ठ इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में से, जबकि वर्ल्ड के सर्वश्रेष्ठ इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में से ऐसा कोई इंजीनियरिंग संगठन नहीं है जिसका सदस्य ये इंस्टीट्यूट ना हो। और ये नई दिल्ली में स्थित है। इसके द्वारा अभी हाल ही में इंजीनियरिंग अवार्ड दिए गए और इंजीनियरिंग अवार्ड इस बार के लिए 2020 के लिए जो प्रतिष्ठित इंजीनियर अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है रेलवे बोर्ड के सीईओ, सीईओ अभी हाल ही में बनाए गए हैं और चेयरमैन आपके वी के यादव यानी कि विनोद कुमार यादव जी को ये दिया गया है। इनका ये अपने एक्सटेंशन कार्यकाल में चल रहे हैं, मतलब इनका जो कार्यकाल है वो भी हाल ही में बढ़ाया गया था।
तो भारतीय रेलवे के आधुनिकीकरण और सुधारों के लिए उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए पुरस्कार उन्हें दिया गया है। प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग अवार्ड, प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग अवार्ड उनके नाम पर सम्मानित कर दिया गया है। और अगर हम बात करें तो एक होता है इंजीनियर डे, जो हम राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस मनाते हैं, वो मनाते हैं 15 सितंबर को। 15 सितंबर को हम राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस यानी राष्ट्रीय अभियंता दिवस इस वजह से मनाते हैं क्योंकि मैं भी एक इंजीनियर हूं तो मुझे पता है कि 15 सितंबर को हम लोग इंजीनियर डे मनाते हैं। वो मनाते हैं डॉक्टर एम विश्वेश्वरैया, जिनको भारत रत्न सम्मानित किया गया था उनकी जन्मतिथि पर। तो अभी हाल ही में प्रतिष्ठित इंजीनियर अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है? विनोद कुमार यादव को। कौन है? रेलवे बोर्ड के चेयरमैन है और सीईओ है। किसने सम्मानित किया है? IET, institute of engineering and technology. कहां पर है? नई दिल्ली में। इतना ही सफिशिएंट है। अगली जानकारी बहुत ही गजब जानकारी है। हमें तो लग रहा है कि भाई सूर्य यहीं पृथ्वी पर ही उतर आएंगे। तो दक्षिण कोरिया जिसने 2007 में एक आर्टिफिशियल सन बना लिया था, आपको याद है कि नहीं याद है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि 2007 में इन्होंने इसको पूरा तैयार कर लिया था। अब इन्होंने हाल ही में एक नया रिकॉर्ड बनाया कि 20 सेकंड तक 10 करोड़ डिग्री तापमान, 10 करोड़ डिग्री तापमान, 10 करोड़ डिग्री तापमान सूर्य के तापमान का भी लगभग साढ़े छह गुना है। इतना बड़ा तापमान, इतना ज्यादा तापमान इन्होंने प्रोड्यूस कर लिया। तो फिलहाल ये बड़ा तापमान कई सारे और लोगों ने भी अचीव किया है 10 करोड़ डिग्री, लेकिन इसको 20 सेकंड तक आज तक कोई भी अचीव नहीं कर पाया था। और दक्षिण कोरिया जैसे देश ने इसको अचीव करके चाइना को पीछे धकेल दिया। चाइना भी अपने सिंजियांग प्रांत में एक इसी तरीके का आर्टिफिशियल सूर्य बना रहा है, लेकिन चाइना की चिंता ये नहीं है कि इस आर्टिफिशियल सन से वो बिजली का उत्पादन कर सके या ये आर्टिफिशियल सन से कुछ और कर सके। उसका सीधा सीधा मकसद है लद्दाख क्षेत्र का हम पूरा पूरा मौसम ही बदल देंगे। इसीलिए आपको याद होगा कि अभी हाल ही में हमारे हर्षवर्धन जी ने एक राडार स्थापित किया है, वहां पर एक मेट्रोलॉजिकल सेंटर वहां पर डेवलप किया है, ताकि अगर किसी तरीके के मौसम में कोई भी बदलाव की सूचना हमें मिले तो बड़ी तेजी से हम उसको ट्रेस कर सके, क्योंकि चाइना हमारे ठीक पीछे लद्दाख के पीछे वाले एरिया में सिंजुआन प्रांत में एक, और देखो लगाया भी कहां है, सिंजुआन प्रांत में लगाया। क्यों? ताकि जो वहां पर अगर कोई विस्फोट विस्फोट भी हो तो मारे जाए तो उइगर मुसलमान माने जाए। चाइना की जो नीति है वो कुछ इसी तरीके की चल रही है, वहां पर भी उन्होंने एक सेटअप कर रखा है। फिलहाल हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। ये जो है कोरिया का आर्टिफिशियल सन, इसका नाम है Korea super conducting tokamak advance research. ध्यान से नाम इसका पूरा पढ़िएगा, Korea super conducting tokamak advance research. Super conductor material क्या होते हैं? देखिए, सुपर कंडक्टर मटेरियल के जरिए आप बहुत अच्छा तरीके से मैग्नेटिक चीज प्राप्त कर सकते हो। यहां पर एक डिवाइस आपको दिख रही है टोकोमाक। टोकोमाक क्या होता है? टोकोमाक देखिए होता क्या है कि पहले मैं आपको पूरा प्रोसेस समझाता हूं कि आर्टिफिशियल सन के अंदर होता क्या है। इसके अंदर नाभिकीय संलयन अभिक्रिया कराई जाती है, यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन कराया फ्यूजन कराया जाता है। न्यूक्लियर फ्यूजन का मतलब यह हुआ कि एक हाइड्रोजन के आइसोटोप हैं, उनको मिला करके एक बड़े नाभिक का निर्माण कराया जाए। नाभिकीय विखंडन नहीं है, नाभिकीय संलयन है। तो हाइड्रोजन के दो नाभिकों को मिलाकर के एक बड़े नाभिक का निर्माण कराया जाए, जिससे भारी मात्रा में ऊर्जा उपलब्ध होती है, जैसी कि आपके सूर्य में भी चल रही है। ऐसे में आपका जो हाइड्रोजन है उसको एक ऐसी स्थिति पर रखना पड़ता है कि वो किसी के टच में ना रहे। तो इसको पूरा एक सुपर कंडक्टिंग मटेरियल के अंदर रखा जाता है, जहां से एक सुपर मैग्नेटिक पावर प्रोड्यूस की जाती है और वो जो धातु होती है उसको एक जगह हवा में टांग दिया जाता है। हवा में टांगने के लिए नीचे से भी चुंबक, ऊपर से भी चुंबक, आप समझ रहे हैं ना मैं क्या बात कर रहा हूं। तो ये जो डिवाइस होती है इसको टोकोमार्क कहा जाता है। अब तक का सबसे बढ़िया टोकोमार्क जो है वो रसिया ने डेवलप किया था और वही टोकोमार्क जो है पूरे विश्व में प्रयोग होता है। तो इसके आर्टिफिशियल सूर्य का नाम क्या है? कोरिया के आर्टिफिशियल सूर्य का नाम है के स्टार। तो एक तरह का ये नाभिकीय संलयन है जिसमें कृत्रिम सूर्य भी कहा जाता है। इसे प्रयोगशाला में तैयार किया गया है। अब इस सूर्य ने 20 सेकंड तक 10 करोड़ डिग्री के उच्च तापमान तक प्लाज्मा को कायम रखने का रिकॉर्ड हासिल किया। 2007 में ही हमें पता चला था सही तरीके से कि पदार्थ की एक चौथी अवस्था भी होती है, ठोस, द्रव, गैस के अलावा प्लाज्मा भी एक अवस्था होती है। प्लाज्मा वाली अवस्था में कोई भी आयन या कोई भी इलेक्ट्रॉन अपने नाभिक में नहीं रह जाता, सब बाहर आ जाते हैं। और ऐसी स्थिति में एक बहुत ज्यादा तापमान उत्पन्न होता है और उस तापमान का आप प्रयोग किसी भी चीज में कर सकते हैं, उसे आप बिजली प्रोड्यूस कर सकते हैं, इस एनर्जी से आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। और यकीन मानिए अगर ये चीजें हम ज्यादा टाइम तक रोक ले गए, मतलब कि 30 मिनट, आधा घंटा, एक घंटा, इस तरीके से अगर हम इस टाइम को रोक ले गए तो हमें कभी भी किसी भी नदी पर बांध बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। पूरी की पूरी दुनिया इसी से बिजली प्राप्त कर सकेगी, इवन सौ सौ सालों तक, कई सौ सालों तक। लेकिन इस योजना का खतरनाक चरण भी है कि अगर ये किसी तरीके से लीक हो गया या अगर इसमें कोई भी दुर्घटना घटी तो दुनिया को समाप्त होते भी देर नहीं लगेगी। तो इसको बड़ी सुरक्षा के अंतर्गत बनाया जा रहा होगा। अब आप कह रहे होगे सर एक चीज और हमने सुनी थी कि फ्रांस में भी कुछ डेवलप हो रहा है। आपने बिल्कुल ठीक सुना कि फ्रांस में डेवलप हो रहा है आईईटीआर। आईटीईआर क्या है? International international therm sorry ITER है वो, आईटीईआर है, इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट रिएक्टर। ये कदारछे, फ्रांस में एक जगह है कदारछे, वहां पर डेवलप किया जा रहा है। और इसी के लिए हमने क्या भेजा था, एक थर्मोस्टेट भेजा था, आपको याद होगा, ताकि इंसुलेशन प्रोवाइड किया जा सके। ये लार्सन एंड टुब्रो ने बनाया था, तो ये भारत से ही गया है। तो इसमें जो है देश, कई सारे देश, यूएसए है, जापान है, आपका भारत है, और बहुत सारे कई सारे देश मिलकर फ्रांस में इसको डेवलप कर रहे हैं। अगर ये डेवलप हो गया तो हमारा काम और ज्यादा आसान हो जाएगा। दोनों में क्या फर्क है, के स्टार और आईटीआर में क्या फर्क है? देखिए के स्टार जो है वो सिर्फ एक नाभिकीय संलयन अभिक्रिया को कराने वाला एक तरह का आपका एक एक्सपेरिमेंटल प्रोजेक्ट है, जबकि आईटीईआर क्या है, आईटीईआर उस एनर्जी को रोक करके उस एनर्जी का प्रयोग करने के लिए बनाया गया है। आईटीईआर का जो गोल है वो यह है कि 500 मेगावाट का प्लाज्मा डेवलप किया जा सके, 500 मेगावाट का प्लाज्मा डेवलप किया जा सके 30 मिनट के लिए। अब आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया हो रहा होगा कि आईटीईआर एक बहुत बड़ा रूप है, और जो के स्टार है वो एक छोटा सा रूप है। इसके अलावा कई सारी बातें और हैं कि दक्षिण कोरिया में लगाया गया तो दक्षिण कोरिया की राजधानी क्या है? सियोल। राष्ट्रपति क्या है? मून जे इन। और चुंग सी ए क्यून जो है वर्तमान समय प्रधानमंत्री हैं। धरती पर सूर्य जैसी संलयन प्रक्रिया पैदा करने के लिए डिवाइस के अंदर हाइड्रोजन के आइसोटोप्स को रखा जाता है, जिसके आयन और इलेक्ट्रॉन अलग हो जाता है। ऐसा होने के लिए आयन को बहुत अधिक तापमान पर गर्म करना पड़ता है। वहीं 20 सेकंड तक तापमान कायम रखने के लिए वैज्ञानिक बड़ी उपलब्धि बता रहे हैं कि अगर हम इसको 20 सेकंड तक कर ले गए तो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया है जो वो ज्यादा समय तक कर ले जाएंगे। तो I think आपको कई सारी जानकारी मिली होगी। तो हाल फिलहाल किसने दस करोड़ डिग्री का टेम्परेचर हासिल कर लिया है, वो भी 20 सेकंड तक, ये बड़ी बात है। पिछले साल किया था इन्होंने, 8 सेकंड तक कर पाए थे, उससे पहले भी किया था 1.5 सेकंड तक कर पाए थे। तापमान प्राप्त करना बड़ी बात नहीं है, उसको रिटेन करना बहुत बड़ी बात है। टोकोमार्क समझ में आ गया, टोकोमार्क क्या है? टोकोमार्क एक ऐसी डिवाइस है, आप सब सुपर मैग्नेटिक पावर है, ठीक है। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के मॉडल के तहत स्थापित, कल मैंने देखा था कि एक जने थे वो Current Affairs में पढ़ा रहे थे कि भाई देश का पहला एथेनॉल संयंत्र, देश का पहला एथेनॉल संयंत्र छत्तीसगढ़ में नहीं बना है, ट्रिपल पी मॉडल पर आधारित देश का पहला एथेनॉल संयंत्र बना है। तो थोड़ा सा जब पढ़े तो थोड़ी सी सावधानी बरतें। तो छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल जी की सरकार ने क्या किया है कि देश का ट्रिपल पी मॉडल पर, यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, जिसमें सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की भागीदारी दोनों को मिलाकर के इन्होंने ये एथेनॉल संयंत्र बनाया है और ये देश का पहला ट्रिपल पी मॉडल पर आधारित संयंत्र है। तो छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल सरकार ने सार्वजनिक भागीदारी पर आधारित एक राज्य में स्थापित होने वाले देश के पहले एथेनॉल संयंत्र के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। ये कवर्धा के भोरमदेव सहकारी चीनी कारखाना और छत्तीसगढ़ डिस्टिलरी लिमिटेड की सहायक कंपनी एनकेजे बायोफ्यूल द्वारा 30 वर्षों के लिए बनाया जा रहा है। अब कहोगे सर एथेनॉल क्या होता है? देखिए एथेनॉल तो मैं आपको सीधे सीधे बता दूं कि वो C two H five O H होता है, लेकिन क्यों पूरी दुनिया एथेनॉल के पीछे पड़ी है, खासकर भारत? देखिए भारत जो है, भारत में तेल का उत्पादन बहुत कम होता है जितनी उसकी जरूरत है, तो हमें बहुत ज्यादा तेल जो है बाहर से मंगाना पड़ता है और ऐसे में भारत का जो सबसे ज्यादा पैसा जाता है वो तेल में ही जाता है। तो अगर हमने अपने पेट्रोल में मिक्सिंग शुरू कर दी एथेनॉल की, तो हमें ज्यादा तेल की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। भाई एक लीटर पेट्रोल है तो एक लीटर पेट्रोल में आधा लीटर पेट्रोल कर दो, आधा आधा लीटर आप एथेनॉल कर दो। लेकिन क्या आधा लीटर तक मिलाया जा सकता है, फिफ्टी परसेंट तक मिलाया जा सकता है? देखिए मिला तो सकते हैं, लेकिन उससे आपकी गाड़ियां नहीं चलेंगी, उसके लिए एक अलग तरह के इंजन की आवश्यकता होगी। हाँ, टेन परसेंट तक अभी आप मिला सकते हो। गवर्नमेंट ने लक्ष्य रखा है कि टेन परसेंट जो है ये हम दो हज़ार बाईस तक मिलाने लगेंगे। अभी हम पांच परसेंट मिला रहे हैं और thirty percent sorry twenty percent हम कर देंगे दो हज़ार तीस तक, यानी कि एथेनॉल ब्लेंडिंग जो शुरू कर देंगे दो हज़ार तीस तक कर देंगे। इसके लिए प्रधानमंत्री ने एक योजना शुरू की है, उसका नाम है पीएम जीवन योजना। कौन सी योजना है? पीएम जीवन योजना, इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेंगे। पीएम जीवन योजना क्या है? देखिए पीएम से तो प्रधानमंत्री हो गए, और यहां पे जे से मतलब है जैव, आई से मतलब है ईंधन। अभी पर, पार, पार्लियामेंट्री कमेटी जो नहीं होती इकोनॉमिक अफेयर्स की, आर्थिक मामलों की समिति होती है, उसने इसको अप्रूवल दे दिया है। जैव ईंधन वातावरण, जैव ईंधन, वी से है वातावरण, अनुकूल, ए से है अनुकूल, फसल, अब इसमें ये फसल को गायब कर दिया उन्होंने, फसल अवशेष निवारण, ये पूरी योजना का नाम है, जिसके जरिए जो चीनी मिलों से गन्ना निकलता है, उसकी खोई वगैरह निकलती है, उससे एथेनॉल का डेवलपमेंट किया जाएगा। ठीक है, अच्छा ये आपको आइडिया है क्योंकि वर्ल्ड बायोफ्यूल डे कब मनाया जाता है? अब हम जैव ईंधन की तरफ बढ़ रहे हैं ताकि हमारी जो कन्वेंशनल ईंधन है उस पर हमारी निर्भरता जो हो जाए वो कम हो जाए। आप बता दो वर्ल्ड बायोफ्यूल डे कब मनाया जाता है? अभी मैंने आपको कुछ दिन पहले ही बताया था, मैं इसकी थीम बता देता हूं, बायोफ्यूल टूवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। ये भारत में थीम अपनाई गई थी, बायोफ्यूल टूवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। इसकी थीम क्या रही थी इस बार वर्ल्ड फ्यूल डे की, बायोफ्यूल डे की? तो ये रही थी कि बायोफ्यूल टूवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। ये कब मनाया गया? ये मनाया जाता है हर साल 10 अगस्त को। कब मनाया जाता है? हर साल 10 अगस्त को। दस, 10 अगस्त 2020 की इसकी ये थीम रही है। ठीक है, हाँ जी पता है मुझे अजीत पांडे जी कि हमारे इसके लिए पीसीएस में 8 क्वेश्चन आए थे। तो छत्तीसगढ़ में खोला जा रहा है, ये आपको समझ में आ गया। वर्ल्ड बायोफ्यूल डे खोला, ब्लेंडिंग प्रोग्राम आपको समझ में आ गया। इसको जरूर आंकड़े को याद रखिए कि 10% जो है 2022 तक और 2030 तक 20% जो है इसमें मिटाया जाएगा। अब मुझे कोई ये बता दे भाई कि पहला एथेनॉल प्लांट कहां लगाया गया था? पहला एथेनॉल, देखिए एथेनॉल दो तरह के प्लांट लगते हैं, एक प्लांट होता है वन जी, एक होता है टू जी। आप कहोगे सर वन जी टू जी क्या है? देखिए वन जी में क्या होता है, जो शक्कर बनती है ना, शक्कर के जो अवशेष होते हैं उससे एथेनॉल बनाया जाता है, वो बहुत प्योर एथेनॉल होता है। फिर बाद में एक और टेक्नोलॉजी आ गई जिससे कोई भी कचरा हो गन्ने का, उस सबसे एथेनॉल बनने लगा, तो वो टू जी प्लांट के अंतर्गत आया। तो भारत का जो पहला टू जी प्लांट लगाया गया था वो लगाया गया था काशीपुर में। कहां लगाया गया था? काशीपुर। अब ये काशीपुर कहां है? ये आपका उत्तराखंड में है। कहां पर है? उत्तराखंड में। भारत का जो पहला वन जी प्लांट लगाया गया है, ये मैंने पढ़ा तो मुझे कई जगह इसके सोर्सेज मिले कि कुछ कोई वेबसाइट बता रही कहीं मिला, कोई बता रही कहीं मिला। तो जो सबसे ऑथेंटिकेट मुझे लग रहा है वो उड़ीसा का बारगढ़ लग रहा है कि उड़ीसा के बारगढ़ में ही इस टेक्नोलॉजी की शुरुआत हुई थी। तो उड़ीसा का बारगढ़ में पहला एथेनॉल प्लांट लगाया गया था। अच्छा, ट्रिपल पी मॉडल पर कहां लगाया गया पहला? छत्तीसगढ़ में। इसको याद रखिएगा, कवर्धा में है। अब छत्तीसगढ़ के बारे में बात कर लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ का नरवा गुरवा ये इस तरह की योजना भी आलू में उन्होंने शुरू की थी, जबकि इंदिरा वन मितान योजना जो है ये छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने शुरू की है।
वो जो वन से संपदा हासिल होती है ना, वो जो, जो औषधि वगैरह उसका यूज करने के लिए। रोजगार संगी ऐप आपको छत्तीसगढ़ से मिलेगा। गौरेला पेंड्रा मरवाही जो है इसको अभी हाल ही में अट्ठाईसवां डिस्ट्रिक्ट बनाया गया। राजीव गांधी किसान न्याय योजना भी आपको छत्तीसगढ़ से मिलेगी। छत्तीसगढ़ के पहले सीएम अजीत जोगी जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया था। गोधन न्याय योजना, गोबर के बदले पैसा मिलेगा, खाद में बदलेंगे उसको, तो ये भी आपका छत्तीसगढ़ से है। छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर है, गवर्नर अनुसुईया यूके हैं, चीफ मिनिस्टर है Bhupesh Baghel, Indian National Congress से बिलोंग करते हैं। वाइल्ड एशियन बफेलो यानी कि ज, जंगली भैंसा जो है स्टेट एनिमल है। हिल मैना, पहाड़ी मैना जो है स्टेट बर्ड है। इंद्रावती जिसे कुतरू नेशनल पार्क भी कहा जाता है, Kanger valley national park, Guru Ghasidas national park जिसे संजय नेशनल पार्क भी कहा जाता है, ये आपको छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेंगे। छत्तीसगढ़ अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये है आपका मध्य प्रदेश से काट करके बनाया गया था। लोकसभा में ग्यारह सीटें हैं और राज्यसभा में पांच सीटें हैं, जबकि कर्मा, राउत, घेड़ी, पंथी, सुआ नृत्य बहुत इंपॉर्टेंट, बेहद इंपॉर्टेंट सुआ नृत्य, डंडा नृत्य, ये जो है ये सारे के सारे छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हैं, इसको याद रखिएगा। अगली जानकारी पे चलते हैं मदर टेरेसा। भाई मदर टेरेसा कोई को, को, कौन नहीं जानता। मदर टेरेसा 1948 में भारत में आई थी और 1910 में उनका जो जन्म था वो मैसिडोनिया में हुआ था। 1948 में भारत में आई और 1979 में उनको नोबेल पुरस्कार मिला था। उन्नीस सौ सत्तानवे में उनकी डेथ भारत में ही हो गई थी, मतलब उनकी मृत्यु हो गई थी भारत में ही। उसके बाद उन्हें जो वेटिकन सिटी के चर्च हैं कैथोलिक, उन्होंने क्या किया, उनको संत की उपाधि दे दी। संत की उपाधि देने के लिए किसी भी व्यक्ति द्वारा चमत्कार किए जाने जरूरी है। मदर टेरेसा द्वारा भी चमत्कार किए गए थे, कई लोगों को उन्होंने चंगा किया यानी कि स्वस्थ किया, इस वजह से। फिलहाल मैं मदर टेरेसा की बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी हाल ही में मदर टेरेसा के नाम पर आधारित एकमात्र अवार्ड जिसे सोशल जस्टिस यानी सामाजिक न्याय के लिए दिया जाता है, उन पुरस्कारों की घोषणा हुई है। इसको जो इस बार प्रोड्यूस किया है वो हार्मनी फाउंडेशन ने किया है, मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड की मेजबानी की है। और ये सोलहवें वर्ष के पुरस्कार sister Prema missionary of charity superior general Mother Teresa द्वारा शुरू किया गया एकमात्र पुरस्कार है। इस वर्ष के पुरस्कारों का विषय रहा celebrating competition in times of Covid. इसको अंग्रेजी में पढ़ ले, celebrating competition in times of Covid. ये पुरस्कार किसको किसको मिले हैं थोड़ा सा एक नजर मार लेंगे। जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है डॉक्टर प्रदीप कुमार, चेन्नई से बिलोंग करते हैं। Doctor Vikas Khanna, sorry normal Vikas Khanna, Manhattan USA से, और के के शैलजा, ये केरला की स्वास्थ्य मंत्री हैं। ये तीन नाम आप जरूर याद रखिएगा जिनको मदर टेरेसा पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। कोई बता सकता है मदर टेरेसा का ओरिजिनल नाम क्या था? मदर टेरेसा का ओरिजिनल नाम आनंजे गोंजा बोयाजू, ये मैसेडोनियन नाम है इसलिए थोड़ा सा आपको अलग लगेगा। ये मदर टेरेसा जी का मूल नाम था, बाद में उन्होंने अपना नाम मदर टेरेसा कर लिया था। नोबेल कब मिला था उनको? 1979 में। अगली जानकारी है, हैदराबाद में एक तिहान फाउंडेशन डेवलप किया गया है। आप कहोगे सर ये तिहान फाउंडेशन है क्या? देखिए तिहान फाउंडेशन जो है, आप सभी शायद भविष्य की कल्पना भी नहीं कर रहे हैं और भविष्य इतनी तेजी से चेंज हो रहा है, खासकर टेक्नोलॉजी के मामले में।
किसी ने भी नहीं सोचा था कि आप इस तरीके से Current Affairs पढ़ पाएंगे। आज से मुझे लगता है कि प-, अगर हम लोग आठ साल पहले चले जाएं तो कोई भी नहीं सोच सकता कि बिना कोचिंग जाए, बिना कहीं जाए आप घर पर भी पढ़ पाएंगे। लेकिन आज आप पढ़ रहे हैं और बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आप कम ख-, मतलब खराब पढ़ रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो ऑनलाइन में आप कम समय में ज़्यादा चीज़ें पा जाते हैं। फिलहाल मैं बात कर रहा था, भटक गया अपनी बात से। तिहान क्या है? आगे आने वाले समय में भैया हमारे पास जो कारें होंगी वो हवा में उड़ने वाली होंगी, क्योंकि पहली फ्लाइंग कार जो है वो गुजरात में बन रही है, पॉलवी लिबर्टी नाम है। थोड़ा सा शुरू में महंगी होगी, लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट होगा कारें उड़ती हुई नजर आएंगी। ऐसे में हमारे पास एक नेविगेशन सिस्टम होना चाहिए जो अनमैन्ड व्हीकल को ट्रेस कर सके, या आगे आने वाले समय में हमारे पास जो कारें होंगी या जो भी वाहन होंगे वो ड्राइवरलेस भी होंगे। जैसे कि अभी हाल ही में एक ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन चलाई गई है। तो धीरे धीरे हम टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन अगर वो टेक्नोलॉजी हम तभी अडॉप्ट कर सकते हैं जब उसका एनवायरनमेंट हमारे पास हो। खासकर ये जो सिस्टम अभी हाल ही में डेवलप किया गया है ये एक तरीके का टेस्ट बेड है। टेस्ट बेड का मतलब होता है कि टेस्टिंग की जाएगी यहां पर, और पूरा का पूरा, अ, जो वातावरण प्रोवाइड कराया जा रहा है, जो एनवायरनमेंट बनाया जा रहा है, इकोसिस्टम जो बनाया जा रहा है, वो इस तरीके के कि अभी ड्रोन को यहाँ पे प्रॉपरली टेस्ट किया जाएगा कि एक साथ अगर कई सारे ड्रोन हवा में उड़ रहे हैं तो आपस में वो टकरा ना जाए या आपस में उनके बीच में नेविगेशन किस तरीके से किया जाएगा। तो इसके ऊपर ये टेक्नोलॉजी, एडवांस टेक्नोलॉजी जो है, ये फाउंडेशन डेवलप किया गया। तियान फाउंडेशन एक कंपनी है जो इस तरीके के नेविगेशन सिस्टम्स को डेवलप करेगी और लोगों को ट्रेन करेगी। ये कहां पर बनाया जा रहा है? ये आईआईटी हैदराबाद में बनाया जा रहा है। दो एकड़ की भूमि मिली है, एक सौ अड़तीस करोड़ रुपया फाइनेंस किया गया है। तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने आईआईटी हैदराबाद में भारत के ऑटोनोमस नेविगेशन सिस्टम, स्थलीय और हवाई दोनों, स्थलीय और हवाई दोनों, यानी जमीन पर चलने वाली कारों को भी पता चल पाएगा। और अभी आप सोचोगे सर हमारे यहां क्यों आ रहा, बाकी जगह, बाकी जगह आ चुका है। यूएसए में आज से पांच साल पहले आ चुका, चाइना भी और मुझे लगता है दो तीन साल पहले ला चुका है। तो ये हर जगह उपलब्ध है, केवल हमारा देश ही है जो इसको अभी तक उपलब्ध नहीं करा पाया, लेकिन अब हम इसको उपलब्ध कर रहे हैं। और तिहान आईआईटी हैदराबाद में नींव इसकी रखी गई है। कुछ दिनों बाद हमारे पास एक ऐसा टेस्ट बेड होगा जहां पर हम क्या कर पाएंगे, हम ये देख पाएंगे कि कौन सा एरोप्लेन कहां, कौन सा ड्रोन कहां जा रहा है, कौन सी उड़ने वाली कार कहां जा रही है, उसका नेविगेशन कर पाएंगे, उसका डेटा हम रख पाएंगे ताकि भविष्य में होने वाली दुर्घटनाओं से बचा जा सके। अगली जानकारी, पीएम मोदी जी ने अभी हाल ही में एक एम्स की स्थापना की है इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस को। इकतीस दिसंबर तो कल ही था, तो साल के अंत में इन्होंने एक बढ़िया काम कर ही दिया। आखिरकार इन्होंने गुजरात के राजकोट में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की आधारशिला रख दी है। इसमें दो सौ एक एकड़ भूमि जो है आवंटित की गई है। इस एम्स का निर्माण ग्यारह सौ पंचानवे करोड़ रुपए की लागत से किया जाएगा। या एम्स दो हज़ार बाईस तक बनकर तैयार हो जाएगा। इस कैंपस निर्माण में सार्वजनिक क्षेत्र की मिनी रत्न कंपनी एचएससीसी लिमिटेड द्वारा किया जा रहा है। इस कैंपस में नौ भवनों को ये सब करने की जरूरत नहीं है। अभी हाल ही में एम्स कहां पर बनाए गए और भारत में कुल कितने एम्स हैं, जानकारी है आपको? फटाफट से कमेंट में लिखकर, लिखकर बताओ कि भारत में कितने एम्स हैं, टोटल कितने एम्स हैं। तो भारत में भैया नौ एम्स है। सबसे पुराना कौन सा है? दिल्ली वाला।
अगली जानकारी, अफस्पा लागू कर दिया गया है नागालैंड में फिर से। आप कहोगे ये नागालैंड में ऐसा चल क्या रहा है जो बार बार वहां अफस्पा लागू किया जाता है। अभी छह महीने पहले किया गया था, फिर छह महीने के लिए बढ़ा दिया। देखिए नागालैंड जो है 1963 में, नागालैंड इधर मणिपुर से जुड़ता है, अरुणाचल प्रदेश से जुड़ता है, असम से भी थोड़ा सा जुड़ता है, और इधर आप देखें तो पीछे नीचे म्यांमार से जुड़ता है। तो नागालैंड में जो है वो बहुत सारी ऐसी जनजातियां निवास करती हैं जिसमें से बहुत सारी नरभक्षी हैं। इस वजह से वो अपना ट्रेडिशन जो है वो अपना बनाए रखना चाहते हैं। उनकी मांग है कि हम भारत नहीं है, हमें भारत में शामिल नहीं होना है और किसी भी तरीके से हम भारत में शामिल नहीं होना चाहते, हमें अपना अलग एक संविधान दे दो, हमें अपना एक अलग झंडा दे दो। तो एक अलग झंडा और एक अलग देश की मांग जो है नागालैंड में 1963 से चल रही है और ये भारत में शामिल होने वाला सोलहवां राज्य था। तो केंद्र सरकार ने नागालैंड को आसान क्षेत्र घोषित करते हुए सशस्त्र बल अधिनियम 1958 अफस्पा नागालैंड में छह महीने के लिए बढ़ा गया। अफस्पा क्या है? Arm force special power act. ये आर्म फोर्स को स्पेशल पावर देती है कि वो किसी की भी जांच कर सकते हैं, किसी को भी जो हथियार वगैरह या उनकी सुरक्षा के लिए खतरा बन सकता है उसको पकड़ के जेल में डाल सकते हैं। आप नागालैंड जाना चाहें तो आप नागालैंड नहीं जा सकते, उसके लिए आपको बाकायदा इनर लाइन परमिट लेना पड़ेगा और इसे आप कह सकते हैं कि आपको थोड़े समय के लिए वहां पे वीजा लेना पड़ेगा। नागालैंड की बात की जाए तो वर्तमान समय में वहां पे मुख्यमंत्री हैं नेफ्यू रियो, आर एन रवि जो है वर्तमान समय में वहां पे गवर्नर है। राजधानी क्या है? कोहिमा। तो अभी भी नागालैंड के बहुत ऐसे पार्ट हैं जहां पर बहुत मतलब जनजाति वो बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं भारत को, मतलब वो चाहते ही नहीं कि हम भारतीय बने। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि नागालैंड में इस तरीके की जो भावनाएं हैं लोगों के अंदर, तो वहां पर लोग जो हैं वो जो उग्रवादी संगठन होते हैं ना उनको सपोर्ट भी करते हैं। और इधर के जितने भी पूर्वोत्तर राज्यों के जितने भी उग्रवादी संगठन है वो आपको सब नागालैंड में ही भागते हुए नजर आएंगे, सब नागालैंड में बैठे हुए। क्यों? क्योंकि वहां पर जो लोकल सपोर्ट है वो बहुत ज्यादा है। ऐसे में सेना के लिए बहुत खराब बात हो जाती है कि वहां पर उसको भारत के अंदर लाया जाए और उसको किस तरीके से, सबसे बड़ी बात है शिक्षा की कमी, और वो शायद उसको अपनाना भी नहीं चाहते। अंग्रेजों ने भी कोशिश की थी, मार काट डाला था, कई सारी ईसाई मिशनरीज वहां पर भेजे गए थे नागालैंड में। उनको उस समय मतलब उन्होंने सोचा कि चलो हम ईसाई धर्म का प्रचार वचार करेंगे तो हो सकता है ये लोग हमारे साथ थोड़ा जुड़ना होना, उन्होंने उनको भी मार डाला। तो वो अपनी जनजाति को लेकर या अपनी जो कल्चर्स है उसको लेकर बहुत, आपको नागालैंड में कहीं पे कुत्ता घूमता हुआ नहीं दिखाई देगा, कुत्तों का मांस बहुत पसंद करते हैं नागालैंड वाले। अफस्पा को 1958 में लागू किया गया था, इसका उपयोग अशांत किए गए क्षेत्रों को संभालने में किया जाता है। तो नागालैंड जो है वो बढ़ा दिया गया है थोड़े दिन के लिए। और अगली जानकारी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक ग्लोबल प्रवासी रिलेशनशिप पोर्टल लॉन्च किया है, क्योंकि इस बार देखा गया कि जो कोविड नाइन्टीन के दौरान पहली बार हमें पता लगा, मेरे मतलब कई सारे ऐसे दो लोग हैं जो अभी भी भारत से बाहर रहते हैं, मतलब वहां पे काम कर रहे हैं कई देशों में, उन्हें पहली बार ऐसा लगा कि जब उन्हें एहसास हुआ कि वो जब चाहें तब अपने देश नहीं जा सकते।
तो ऐसी सिचुएशन में उनके बारे में जानकारी जुटाने के लिए, ऐसी सिचुएशन में उनके बारे में बातचीत करने के लिए एक प्रवासी पोर्टल लॉन्च किया गया है ताकि एक दूसरे के बारे में जानकारी हो सके और एक मोबाइल ऐप भी इसके लिए लॉन्च। इसका जो मेन मोटिव है वो है भारतीय प्रवासी समुदाय को जोड़ना। और इस ऐप का विदेश मंत्री वी मुरलीधरन, विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने लॉन्च किया है। ग्लोबल प्रवासी रिश्ता पोर्टल मोबाइल ऐप दुनिया भर में पहले तीन दशमलव बारह करोड़ भारतीय मूलों को जोड़ने, भारतीय मूल के लोगों को जोड़ने में मदद करेगा। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? ग्लोबल प्रवासी रिश्ता पोर्टल लॉन्च किया। आप सभी मुझे ये बता सकते हैं कि भाई जो राष्ट्रीय प्रवासी दिवस है वो कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय प्रवासी दिवस हम कब मनाते हैं? भारत वाला, फटाक से बताओ। अगली जानकारी पे चलते हैं। तस्वीर आप देख पा रहे हैं, बड़ा छोटा सा बच्चा है, लेकिन है ये भाई आपके लियोन लुको मेंडोका। लियोन मेंडोका जो है ये भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। 66 कौन थे? 66 थे जी आकाश। जी आकाश कहां से बिलोंग करते हैं? जी आकाश बिलोंग करते हैं चेन्नई से। अच्छा, ये मेंडोका जी कहां से बिलोंग करते हैं? भाई ये गोवा के रहने वाले हैं। कहां के रहने वाले हैं? गोवा के। गए थे यूरोप, मार्च में फंस गए और तब से भारत वापस नहीं आ पाए। फिर वहीं पर इन्होंने खूब सारे चेस के टूर्नामेंट में भाग लिया और अपने जो आवश्यक फीडे रेटिंग होती है वो हासिल की और ग्रैंड मास्टर बन गए। तो इंडिया ने अपना सड़सठवां ग्रैंड मास्टर पा लिया है, उनका नाम है लियोन मेंडोका। वो वर्गानी कप इटली में हो रहा था, उसको उन्होंने जीता है। जीता क्या मतलब सेकंड पोजीशन पे रहे हैं। और ये उपलब्धि उन्होंने 14 साल 9 महीने 17 दिन में अचीव की है। जबकि अगर हम बात करें तो भारत की सबसे कम उम्र के जो <clears throat> सबसे कम उम्र के जो ग्रैंड मास्टर हैं वो हैं डी गुकेश। डी गुकेश ने यह उपलब्धि 12 वर्ष 7 महीने 17 दिन में हासिल की थी। जबकि विश्व के सबसे यंगेस्ट यानी कि सबसे कम उम्र के जो ग्रैंड मास्टर बने थे वो थे सर्गेई कर्जाकिन। सर्गेई कर्जाकिन जो हैं ये यूक्रेन से बिलोंग करते हैं। इन्होंने ये उपलब्धि 12 वर्ष 7 महीने में हासिल की थी। डी गुकेश उनसे मात्र 17 दिन बाद, मतलब 17 दिन बड़े होने के कारण ये उपलब्धि उनको सेकंड नंबर पे मिली है। तो विश्व का सेकंड नंबर का सबसे छोटा ग्रैंड मास्टर हमारे पास है। अब भारत में कितने ग्रैंड मास्टर हो गए? सड़सठ ग्रैंड मास्टर हो गए। ग्रैंड मास्टर को संभालने वाली संस्था कौन सी है? फिडे। अगली जानकारी, क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने हैं प्लेयर ऑफ द सेंचुरी. बड़ा अचंभा हुआ मुझे ये न्यूज सुनकर कि भाई लियोनेल मेसी को इन्होंने पीछे छोड़ दिया। तो ये बोला गया <coughs> कि जो लियोनेल मेसी हैं वो अभी से खेल रहे हैं, जबकि ग्लोब सॉकर अवार्ड में अभी हाल ही में क्रिस्टियानो रोनाल्डो को प्लेयर ऑफ द सेंचुरी यानी शताब्दी का प्लेयर घोषित किया गया है। क्योंकि 21 साल ही हुए हैं लियोनेल मेसी को अभी खेलते हुए और उनसे ज्यादा आपके रोनाल्डो जी खेल रहे हैं। रोनाल्डो ने 5 बार बैलन डी और जीता है। इसके अलावा रॉबर्ट लेवेंडोस्की को बेस्ट प्लेयर मिला है 2020 का।
और रियल मैड्रिड को क्लब ऑफ सेंचुरी बताया गया है, यानी कि शताब्दी का क्लब बताया गया है। और पेप गुआर्डियोला को बनाया गया है सेंचुरी का, सेंचुरी का बेस्ट कोच, यानी कि शताब्दी का सबसे बेस्ट कोच। तीन नाम आपको याद रखने हैं। वैसे सबसे बढ़िया इंपॉर्टेंट यही है कि प्लेयर ऑफ द सेंचुरी ही याद रखें। प्लेयर ऑफ द सेंचुरी जो है वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो है। अगली जानकारी, एक और चीज हमारे पास आई है, बहुत बढ़िया चीज। जैसे मान लीजिए आपको कोई भारी सामान जो है वो प्लेन से नीचे ले जाना है, तो एयर ड्रॉप कंटेनर के जरिए आप भारी सामान को नीचे ला सकते हैं। 50 किलो तक का सामान आप हवाई जहाज के जरिए कहीं पर भी समुद्र में पहुंचा सकते हैं, किसी शिप पर पहुंचा सकते हैं। और इसका नाम रखा गया है सहायक एनजी। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने भारतीय नौसेना के साथ मिलकर गोवा तट से कुछ दूर समुद्र में आईएल थर्टी एट एचडी एयरक्राफ्ट से भारत के पहले स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित एयर कंटेनर को सफल उड़ान पूरा कर लिया। भारतीय नौसेना ने इसके परिचालन में लॉजिक क्षमता में वृद्धि करने के लिए तट से 2000 किलोमीटर से अधिक की दूरी पर तैनात पोतों को महत्वपूर्ण इंजीनियरिंग भंडारण सुविधा मुहैया कराने के लिए परीक्षण किया है। यानी कि किसी भी तरीके की मान लीजिए आपको डिवाइसेस की आवश्यकता पड़ती है, आप बहुत दूर चले गए, आपका जहाज बहुत दूर है, आपको अचानक से कोई डिवाइस खराब हो गया, तो भारतीय नौसेना क्या करेगी, फोन करेगी, हवाई जहाज उड़ेगा और वो उनको वहां पर ड्रॉप कर दिया जाएगा। तो सहायक एनजी क्या है, ये एक सहायक एम के वन का आधुनिक संस्करण है, 50 किलोग्राम तक वजन ले जाने में सक्षम है। तो अभी हाल ही में सहायक एनजी का परीक्षण किया है। ये क्या है, ये एक एयर ड्रॉप कंटेनर है, यानी कि हवाई जहाज के जरिए सामान को नीचे पहुंचाने वाला कंटेनर है। किसने बनाया है इसको, डीआरडीओ ने बनाया है। डीआरडीओ के हेड कौन है, जी सतीश रेड्डी। ये भैया अभी आपको कुछ दिन पहले भी मैंने बताया था कि तानसेन समारोह चल रहा है, जाना हो तो मध्य प्रदेश के भोपाल में देखा हो जाके। तो मध्य प्रदेश, सॉरी मध्य प्रदेश के ग्वालियर में छियानवे तानसेन संगीत समारोह का आयोजन हुआ और इसमें पंडित सतीश व्यास को तानसेन सम्मान दिया। ये भी बात मैंने आपको बताई थी, तो इसको आज मैंने सिर्फ लिखकर आपको दे दिया क्योंकि पीडीएफ में ये चीज उपलब्ध नहीं थी, तो अभी आपको पीडीएफ में उपलब्ध हो जाएगी। जितनी डिटेल पीडीएफ मैं देता हूं उसका मेन रीजन ये है कि इतना डिटेल में लिखने का मेरा मतलब ये है कि आप वीडियो को बार बार तो नहीं देख पाओगे, लेकिन पीडीएफ अपने पास रखो, उसको जब मन हो तो स्क्रॉल कर लो, बस बस में बैठे हो तो ऐसे स्क्रॉल कर लो, मोबाइल से स्क्रॉल करना समझते हो, ऐसे ऐसे करके अपना देखते चले हो, नजर डाल लो, हेडिंग पर ही डाल लो, तो भी आपका Current Affairs मजबूत बना रहेगा। तो भाई पंडित सतीश व्यास को तानसेन सम्मान मिला है। क्या है ये, संतूर वादक है। अब आपको याद आएगा मैंने बजाया, बताया था कि ऐसे ऐसे करके बजाते हैं। और अभिनय कला परिषद को राजा मानसिंह तोमर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तानसेन कौन थे? तानसेन अकबर के आ, जो नवरत्न थे उसमें से एक दरबारी कवि थे, और ये बताते हैं कि ऐसा गाना गाते थे कि दिए जल जाते थे। वेटरन ब्रॉडकास्टर इंदिरा जोसेफ बेनीरा का अभी हाल ही में निधन हो गया। अगर आप, मैं इनको ये बोलूं कि ये अंग्रेजी में सम, आपने इनकी आवाज़ जरूर सुनी होगी अगर आपने पुराना रेडियो सुना होगा, मतलब पुराना कभी भी, तो अंग्रेजी में समाचार वाचक करने वाली पहली महिला थी। तो वयोवृद्ध ब्रॉडकास्टर इंदिरा जोसेफ वेनियोर का निधन हो गया। वो प्रसिद्ध ब्रॉडकास्टर ऑल इंडिया रेडियो के दिग्गज और त्रावणकोर रेडियो की पहली अंग्रेजी समाचार उद्घोषक थी, जब उन्नीस सौ उनचास में इसकी अंग्रेजी सेवा की शुरुआत हुई थी।
वह प्रसिद्ध साहित्यिक विद्वान और समीक्षक दिवंगत ई एम जे वेन्यूर की पत्नी थी। इनका भी हाल ही में निधन हो गया। तो इंदिरा जोसेफ वेन्यूर का भी हाल ही में निधन हो गया। वो क्या थी? एक समाचार उद्घोषक थी। अगली जानकारी है, अगर अभी तक आपने अपनी गाड़ियों में फास्टैग नहीं लगवाए हैं तो आज 1 जनवरी 2021 था, इसकी डेडलाइन खत्म हो रही थी, लेकिन मामला पड़ गया उल्टा। मामला इस तरह से उल्टा पड़ गया कि बैंकों में ही फास्टैग उपलब्ध नहीं है। ऐसी स्थिति में सरकार ने अपनी गलती करते हुए एक कदम पीछे हटाया और बोला कि भाई 15 फरवरी तक लगवा लेना। तो केंद्र सरकार ने फास्टैग की डेडलाइन को 15 फरवरी 2021 तक बढ़ा दिया है। इससे पहले 1 जनवरी 2021 को लागू करने की बात की थी। और इससे एक फायदा ये हो रहा है कि जो एनएचएआई है उसको घाटा नहीं हो रहा। पहले क्या होता था, जैसे मान लो किसी टोल पे जा रहे हैं, गाड़ी वाला जान पहचान वाला निकल गया तो टोल वाले जाने देते, जाओ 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 जाओ, मत दो मत दो। तो अब ये चीजें नहीं हो पा रही, क्योंकि अब अगर ऑनलाइन हो जाएगा तो जिसकी गाड़ी में लगा होगा वही गाड़ी निकलेगी, जिसके में नहीं लगा होगा तो, तो इससे जो टोल कनेक्शन है वो बढ़ेगा, कलेक्शन बढ़ेगा, चीजें इंप्रूवमेंट होंगी। सही पैसा, देखो पैसा अगर सही जगह जाता है तो उसका पक्का कुछ ना कुछ यूज होता है, लेकिन पैसा अगर गलत हाथों में जाता है तो उसका कोई यूज नहीं होता। तो फास्टैग अब 15 फरवरी तक लगवा लेना। अब बारी है आज के वन लाइनर की। लद्दाख के लेह में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने मौसम विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया। ये कल बताया था मैंने कि अभी हाल ही में एक आईएमडी सेंटर का उद्घाटन किया, और ये भी मैंने बताया क्यों किया, क्योंकि चाइना पीछे पीछे बना रहा है एक कृत्रिम सूर्य, उसका सूर्य का नाम है आईसेट। चाइना पीछे पीछे क्या बना रहा है? आईसेट बना रहा है। हाल ही में प्रतिष्ठित इंजीनियर पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? वीके यादव को। नौसेना डीआरडीओ ने पहले एयर ड्रॉप कंटेनर सहायक एनजी का सफल उड़ान परीक्षण किया। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में छियानवे तानसेन संगीत समारोह में तानसेन सम्मान से सम्मानित किसे किया गया? पंडित सतीश व्यास को। और हार्मनी फाउंडेशन ने सामाजिक न्याय के लिए दिए जाने वाले मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड की मेजबानी की है। भारत के ऑटोनोमस नेविगेशन सिस्टम के लिए भारत के पहले टेस्टेड तिहान आईआईटी हैदराबाद की नींव किसने रखी है? रमेश पोखरियाल निशंक। ये कौन है? हमारे शिक्षा मंत्री हैं। हाल ही में किस वयोवृद्ध ब्रॉडकास्टर का निधन हो गया? उनका नाम था इंदिरा जोसेफ वेन्यूर। हाल ही में पीएम मोदी ने कहां पर एम्स की एक आधारशिला रखी है? तो राजकोट में। हाल ही में नागालैंड में कितने महीने के लिए अफस्पा बढ़ाया गया है? ये छह महीने के लिए। केंद्र ने फास्टैग की डेडलाइन को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? पंद्रह फरवरी 2021। भारत सरकार ने भारतीय प्रवासी समुदाय को जोड़ने के लिए लॉन्च किया है ग्लोबल प्रवासी रिश्ता पोर्टल। और हाल ही में पिंपरी चिंचवड नगर आयुक्त ने भारत के पहले सोशल इंपैक्ट बॉन्ड के लिए एक समझौता संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी के साथ किया है। देखिए सोशल इंपैक्ट बॉन्ड वो होते हैं कि आप समाज में प्रभाव के लिए, जैसे कि सोशल बॉन्ड होते हैं, कई सारे और बॉन्ड होते हैं, बॉन्ड के जरिए पैसा जुटाने के लिए इसको किया गया है। तो लद्दाख के लेह में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के मौसम विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किसने किया? फटाफट बताइए जल्दी। लगवा लिया है, बहुत बढ़िया। हाँ डेली पड़ती है अक्षय चौधरी जी, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में जाएंगे तो आपको डेली पीडीएफ मिलेगा भाई। लद्दाख के लेह में मौसम विज्ञान विभाग के मौसम विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किसने किया है? डॉक्टर हर्षवर्धन।
हाल ही में प्रतिष्ठित इंजीनियर पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये हैं सुनील कुमार, नहीं वीके यादव। नौसेना डीआरडीओ ने पहले एयर ड्रॉप कंटेनर का सफल परीक्षण किया, क्या नाम है उसका? सहायक एनजी। और मध्य प्रदेश के ग्वालियर में छियानवे तानसेन संगीत समारोह में तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो वह है पंडित सतीश व्यास। सामाजिक न्याय के लिए दिए जाने वाले मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड की मेजबानी किसने की है? हार्मनी फाउंडेशन ने। भारत के ऑटोनोमस नेविगेशन सिस्टम के लिए भारत के पहले टेस्टेड तिहान आईआईटी हैदराबाद की नींव किसने रखी है? तो वो रखी है रमेश पोखरियाल निशंक ने। हाल ही में किस वयोवृद्ध ब्रॉडकास्टर का निधन हो गया? उनका नाम था इंदिरा जोसेफ बेनियोर। हाल ही में पीएम मोदी ने कहां पर एम्स की आधारशिला रखी? तो गुजरात के राजकोट में। हाल ही में नागालैंड में कितने महीने के लिए अफस्पा को बढ़ाया गया है? तो ये अफस्पा जो है छह महीने के लिए और बढ़ा दिया गया है। केंद्र सरकार ने फास्टैग की डेडलाइन को कब तक के लिए बढ़ाया है? 15 फरवरी 2021 के लिए। और भारत सरकार ने भारतीय प्रवासी समुदाय के जोड़ने के लिए किस पोर्टल का लॉन्च किया है? तो ग्लोबल ओवरसीज रिलेशनशिप पोर्टल। हाल ही में पिपरी चिंचवाड़ नगर निगम ने यूएनडीपी के साथ एक सोशल इंपैक्ट बॉन्ड जारी करने के लिए समझौता किया है। तो दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs. और जिनको नहीं पता है कि पीडीएफ कहाँ मिलती है, भाई मैं उनको दिखा दे रहा हूं कि पीडीएफ कहाँ मिलती है। आप बस एक सेकंड मेरे साथ बने रहो, मैं आपको दिखा दे रहा हूं पीडीएफ कहाँ मिलती है। ये चल रहा है वीडियो, ठीक है, और वीडियो के नीचे आप जाओगे, यहां पर एक लिंक दिया हुआ है पीडीएफ का, दिख रहा है आपको? ये पीडीएफ का लिंक है, इसको ओपन करेंगे आप।
वीडियो के यहाँ पर एक लिंक दिया
यहां पर लिखा हुआ है Current Affairs, इसको ओपन करें
ये पीडीएफ का लिंक है।
और आप पाएंगे कि अभी तक की जितनी भी पीडीएफ हैं जब से मैं Examo में आया हूं वो सारी पीडीएफ यहां पर पड़ी हुई हैं।
यहाँ पर लिखा हुआ है करंट
दिसंबर वाला ये चल रहा है, आप इधर देख सकते हो, पूरा का पूरा देख लो, है ना।
और आप पाएंगे कि अभी तक की जितनी Examo में आया हूँ वो सारी पीडीएफ यहाँ
दिसंबर वाला आपका ये चल रहा है इस तरीके से, बीच में अक्टूबर दिसंबर ये आपको दिखता जाएगा। आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा जितना आप चाहते हो, जैसे कि अक्टूबर नवंबर भी चल रहा है साथ में।
दिसंबर वाला दिसंबर वाला आपका ये चल रहा है इस तरीके
और ये देखो, ये देखो, ये कल की पीडीएफ पड़ी हुई है इकतीस दिसंबर की, ये आपकी कल की पीडीएफ पड़ी हुई है, ठीक है।
ये आपको दिखता जाएगा। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा जितना नवंबर भी चल रहा है साथ में।
तो सारी पीडीएफ आपकी यहाँ पर पड़ी हुई है।
ठीक है, पंद्रह अगस्त टिक कर दिया, देख लेते हैं भाई।
और ये देखो, ये कल की पीडीएफ पड़ी हुई है,
नहीं भाई पंद्रह अगस्त नहीं है, पंद्रह अगस्त नहीं है भाई, पंद्रह फरवरी, हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने पंद्रह अगस्त टिक कर दिया, गलती से कर दिया।
ठीक है। तो सारी पीडीएफ
चलो ठीक है, पंद्रह फरवरी कर लेना उसको ना।
पंद्रह अगस्त देख लेते हैं।
ठीक, तो फिलहाल भाई दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्लास पसंद आया होगा और अब आपका पीडीएफ वाला प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया होगा, तो कोई टेंशन नहीं है।
नहीं मैं पंद्रह पंद्रह फरवरी, हाँ सॉरी पंद्रह अगस्त ठीक कर दिया, गलती चलो ठीक है पंद्रह।
नव वर्ष की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। ठीक है, एक स्लाइड सबमिट की ऐड कर दो।
तो फिलहाल भाई दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्लास अब आपका पीडीएफ
आप लोगों की डिमांड कुछ ज़्यादा ही बढ़ती नहीं चली जा रही है। आप कह देते हो कि एक बार एक स्लाइड सबमिट की ऐड कर दो, आपको पता है एक स्लाइड सबमिट की ऐड करने में या पुरस्कार के करने में पूरा 2020 का Current Affairs खंगालना पड़ेगा।
कोई टेंशन नव वर्ष की आपको एक स्लाइड सबमिट की ऐड डिमांड कुछ ज़्यादा ही बढ़ती नहीं चली जा रही।
फिलहाल आपका हुक्म सर आंखों पर, आप भी तो कर दो, थोड़ा शेयर कर दो भैया, ऐसे कैसे चलेगा, बड़ी बेइज्जती हो रही है यार।
कह देते हो कि एक बार एक स्लाइड सबमिट की ऐड कर दो, एक स्लाइड सबमिट की ऐड करने में या पूरा 2020 खंगालना पड़ेगा।
और मेरी इज्जत तुम्हारे हाथों में, या तो लुट जाने दो
आप भी तो थोड़ा शेयर कर दो
या फिर <coughs> खत्म ही करो।
या तो जाने या फिर
सीजीएल के लिए भाई एक साल, एक साल का Current Affairs पढ़ना पड़ेगा, पिछले एक साल का पूरा Current Affairs पढ़ना पड़ेगा और आराम से करते चले जाओ।
खत्म ही करो।
सर Current Affairs से कितना क्वेश्चन?
सीजीएल के लिए
पाँच से छह क्वेश्चन Current Affairs से आ रहा।
पिछले एक साल का
मेरा तबीयत ठीक है, मैं धीरे धीरे अब सही हो रहा हूँ। एक्चुअल में एक और रिपोर्ट आनी है, अगर वो रिपोर्ट आ जाती है तो सही हो जाएगा।
सर Current Affairs से कितना क्वेश्चन Current Affairs.
मैं दवाइयाँ थोड़ी सी कम करूँगा, अभी थोड़ी सी ज़्यादा दवाइयाँ हैं।
मेरा तबीयत ठीक है, मैं धीरे धीरे अब सही एक्चुअल में एक और रिपोर्ट आनी है, अगर वो रिपोर्ट
चलिए फिलहाल हैप्पी न्यू ईयर एंड मौज करो, बाय बाय, टेक केयर।
सही हो जाएगा। मैं दवाइयाँ थोड़ी सी कम करूँगा।